सो गाइज़ आप इंडियन Coast Guard का admit card का काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं तो भाई वही मैं आपको बताने आया हूँ कि इंडियन Coast Guard में आपने navik gd डीबी और यांत्रिक का जो फॉर्म फिलअप किया था, उसका admit card कब आने वाला है? क्योंकि भाई अब मार्च आ गया है, अब आप और वेट कितना करोगे? अब तो एग्ज़ाम का भी आप वेट कर रहे होगे कि एडमिट का admit card कब आएगा, प्लस एग्ज़ाम कब होगा। तो भाई इसी के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आपने फॉर्म फिलअप किया है तो भाई आपके लिए वीडियो तो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है सबसे पहले। तो भाई इस वीडियो को पूरे अंत तक देखना, बिल्कुल एक एक डिटेल आपको बताऊँगा और बताऊँगा कि कब आने वाला admit card और आपका एग्ज़ाम कब तक हो जाएगा। तो भाई इस वीडियो में बने रहो और भाई अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि कोई भी अपडेट आए तो सबसे पहले आपको मालूम चले भाई और आपका सारे डाउट क्लियर हो जाए। इस वीडियो को शेयर पक्का करना अपने सारे दोस्तों के साथ, क्योंकि उन्होंने भी फॉर्म अप्लाई किया होगा तो उनके लिए भी काफ़ी वीडियो हेल्पफुल होने वाली है। और भाई अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना और भाई चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही देना। तो भाई चलिए बिना किसी देरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाइयों 2021 में भाई नेवी की तो वैकेंसी आएगी कब उसका तो पता नहीं, लेकिन अभी क्या है कि अभी इस महीने में ही आपकी आने वाली है admit card. आपका जो admit card आने वाला है वो दोस्तों ये फर्स्ट वीक तक आ जाएगा, यानी कि मार्च के आपके फर्स्ट वीक तक, यानी मार्च का फर्स्ट वीक ले लो, एक से लेके कम से कम छः या सात तक, छः या सात तक आपका admit card तो पक्का आ जाएगा। ये मत सोचना कि इससे ज़्यादा डिले होगा, क्योंकि अब तक तो admit card आने की हंड्रेड परसेंट चांस है मार्च के फर्स्ट वीक में। तो ये आपका हो गया admit card की बात कि मार्च के फर्स्ट फर्स्ट वीक तक तो पक्का आ जाएगा, और भाई पाँच पाँच या छः तक तो पक्का ही आ जाएगा, मैं गारंटी देता हूँ। और भाई अब सोच रहे होगे कि एग्ज़ाम कब होगा, admit card आ जाएगा जब तो। तो भाई अगर एग्ज़ाम की बात करें तो आपके मार्च के मिड में, मार्च के बिल्कुल मिड में आपका एग्ज़ाम हो सकता है, होने के चांसेस बहुत हाई हैं मिड में। और अगर मिड में नहीं हुआ, क्योंकि अभी तो चलो वैक्सीन्स लगाने की थोड़ी प्रक्रिया चल रही है, तो भाई आपके एंड तक तो पक्का हो जाएगा, यानी फिर भी आपके मार्च में तो एग्ज़ाम आपका पक्का हो जाएगा और इससे ज़्यादा डिले नहीं जाएगा। ये मत आप सोचना कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो अप्रैल मई तक खींचा जाएगा, बिल्कुल नहीं, इतना इतना देर तक नहीं खींचा जाएगा। आपका मार्च एंड तक तो आपका एग्ज़ाम करा ही लिया जाएगा बिल्कुल अच्छे से। तो भाई नोटिफिकेशन का मैंने बता दिया कि नोटिफिकेशन जो है वो आपकी आ जाए, सॉरी नोटिफिकेशन नहीं, admit card जो है वो आपकी पाँच या छः तक आ जाएगी, और जो आपका एग्ज़ाम है वो आपका मार्च के एंड तक तो हो जाएगा। और ज़्यादातर प्रोबेबिलिटी ये बनती है कि मार्च के मिड तक ही भाई, मिड तक ही होने वाला है आपका एग्ज़ाम। और काफ़ी बच्चों के ये भी डाउट थे कि सर बता दो कि हमारा admit card अगर हमारा 50 परसेंट है तो आएगा या 55 परसेंट है तो admit card आएगा। तो भाई आपका कितना भी परसेंट हो, आपने फॉर्म फिलअप किया है, आपका admit card 100 परसेंट आने वाला है। क्योंकि वो पहले होता था कि जो हाईएस्ट जिसका मार्क्स होता था उसका ही admit card आता था, बट अभी नहीं, अब भाई सबका ही admit card आता है इंडियन Coast Guard में। तो भाई अगर आपने फॉर्म फिलअप किया तो आप टेंशन तो मतलब बिल्कुल admit card के लिए admit card आने वाला है। और जैसे कि मैंने बता दिया कि कब आने वाला है, ये तो क्लियर हो गया आपका।
एग्जाम कब होगा ये भी क्लियर हो गया, और आप सबका admit card आएगा ये भी भाई आपका क्लियर हो गया। तो अभी भी कोई डाउट बचा हो कि फॉर एग्जांपल पेपर इंग्लिश में होगा या हिंदी में, तो भाई पेपर तो इंग्लिश में होने के चांसेस हैं, बाकी बाकी जब आएगा तब तो पता लग ही जाएगा, लेकिन भाई इंग्लिश में होने के हाईएस्ट चांसेस हैं। और हिंदी, हिंदी में भी हो सकता है, और या फिर इन दोनों को छोड़ो ऑप्शन बाईलैंग्वेज, यानी दोनों लैंग्वेज में आ सकता है पेपर। तो भाई इसकी टेंशन तो आप बिल्कुल मत लो, आगे आपका admit card आए फिर आगे प्रोसीजर होगा। तो भाई और भी अगर कोई आपका डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पक्का पूछो, मैं पक्का रिप्लाई दूंगा भाई। और भाई कोई भी डाउट हो आराम से पूछना और फुल डिटेल बताऊंगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। और भाई चलो इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, आपको इन्फॉर्मेशन जो मैंने बताई वो पसंद आई हो। तो भाई अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, प्लस अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना वीडियो। और भाई वीडियो पसंद है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। और भाई कल मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।